आपने आंट, मतब चीटिया तो ज़रूर देखी होगी, आपने देखा होगा कि वो कहीं भी जाती हैं, तो हमेशा एक के पिछे एक लाइन में चलती हैं, तो ऐसा क्यों होता है, वो कहीं भी जाती हैं, तो उस लाइन में ही क्यों जाती हैं, अगर आपको पता है, तो कमेंट बताए नियुक्त मैं बताता हूं लेकिन उससे पहले आपको वीडियो पूरा देखना होगा लेकिन वीडियो सुरू करने से पहले अगर आपने अभी त्यक हमारे चनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लिजे और बेल नॉटिफिकेशन को आल पर सेट कर लिजे ताकि ऐसे ही इंट्रेस्टिंग फैक्ट आपको मिलती रहे फैक्ट नमबर टेन 2010 में एक बार चीन में संगाई सीटी में 100 किलो मिटर लंबा ट्रैफिक जाम लगा था जो कि 12 दिनों तक चला था तब जाके खतम हुआ था वो फैक्ट नमबर नाइन भारत में लगने फैक्ट नमबर एट आपने रैनबो जिसे इंट्रेस्टिंग भी कहते हैं उसे तो देखाई होगा लेकिन आप जब भी उसे देखते हैं तो वाधा दिखाई देता है लेकिन असल में वो पूरा गोल होता है लेकिन जमीन से हमें सिर्फ आधा ही दिखाई देता है लेकिन ज एंटर की वाइफ स्रिफ 4 डिजिट तक ही याद रख पाती थी इसलिए 6 डिजिट के जगह पर अब 4 डिजिट कर दिया गया है एमेरिका में एक एनिकोईक चेमबर नाम का एक रूम है और यह गिनीज वुक ओफ वॉल रिकॉर्ड में यह दुनिया की सबसे सांथ जगह है और यह कमरा 99.99% साउन को अबजर्व कर लेता है यहाँ इतनी सांती है कि अगर कोई भी 45 मिनट से ज़्यादा रहा तो वो इनसान फागल हो सकता है और अगर आप इस रूम में गए तो आप अपने दिल की धड़का नसों में खुन दोलने की आवाज बारीक बारीक आवाज को भी सून सकते हैं इस्क्रिण में आप जो पेंटिंग देख रहे हैं वो छत्रपती सीवा जी की अस्री तस्वीर है जो लंडन में एक म्यूजियम में रखी गई है हमारे एर्थ पर संसेट मतब सुर्यास्त का समय आस्मान का रंग पिला जैसा हो जाता है लेकिन मंगल ग्रह पर सुर्यास्त का समय आकास नीले रंग का दिखाई देता है फेक्ट नमबर थ्री ये क्रिसर्च के मताबिक चार हजार साल पहले पिरामिड सीसे के तरह चमकते थे क्योंकि इन्हें पॉलिस किये गए सफेद चुना पत्थर से कवर किया गया था ये सुर्या की रौस्नी से रिफ्लेक्ट करते थे फेक्ट नमबर टू हर इंसान के दिमाग में 100 billion neurons होते हैं जिन में से बस 15% ही active रहते हैं अगर इंसान अपने दिमाग का 30% यू इस्तमाल कर ले तो वो जो चाहे वो कर सकता है फेक्ट नमबर 1 चीटिया हमेंसा एक लाइन में चलती हैं क्योंकि अगर आपने नोटीस किया होगा तो चीटिया की आखे तो होती हैं लेकिन हम आपको बता दें कि वो सिब दिखावे के लिए होती है चीटिया आंधी होती हैं उन्हें दिखाई नहीं देता ऐसे में जब ये खाने की खोज में निकलती है तो इन जुन्ट की रानी जो सबसे आगे चलती है वो फेरामोस नामा के एक केमिकल छोड़ती है जिसकी महक से बाकी चीटिया उसे फॉलो करती है क्या आपको एक पहले से पता था कमेंट में जरू बताएगा और वीडियो पसंद आएगा तो वीडियो को लाइक कीजिए चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और हाँ से जरू कीजिएगा ताकि औरों तक यह जानकारे पहुंच सके